अस्सलाम वालेकुम। बहुत सारे दोस्त जो हैं वो कमेंट करते हैं कि University of essex कैसी है। बहुत प्यारी है दिखने में भी, बहुत ही प्यारे ग्राउंड हैं इसके अंदर। क्रिकेट ग्राउंड है, फुटबॉल ग्राउंड है, डिफरेंट दूसरी जो गेम्स हैं, स्पोर्ट्स गेम, स्पोर्ट क्लब है यहाँ के इसके अंदर, और डांस क्लब भी है इसके अंदर, बार्स हैं, रेस्टोरेंट है, डिफरेंट किस्म के रेस्टोरेंट हैं, ग्रोसरी शॉप्स हैं। उसके बाद हॉस्टल इसी के अंदर है। उसके बाद तालाब जो है बहुत ही प्यारी लेक है इसके अंदर, बहुत ही कमाल की, बड़ा प्यारा व्यू है। उसके साइडों पे जगह बनी हुई है बारबेक्यू करने के लिए, तो स्टूडेंट जाते हैं वहाँ पे, कोई भी जा सकता है बारबेक्यू के लिए। उन्होंने बनाए हुए हैं बड़े से, वहाँ पे अपना सामान ले जाएं और तालाब के किनारे बैठ के आप जो है वो बारबेक्यू करें, बड़ी प्यारी जगह है। और स्टडी के लिहाज से कैसी है, जो स्टडी है इसकी कंपैरेटिवली दूसरी यूनिवर्सिटीज़ के बहुत अच्छी है। मेरा भाई जो है वो ब्रेडफोर्ड में पढ़ता है, मेरे दोस्त जो हैं कोई ग्रीनविच में पढ़ता है, कोई दूसरी यूनिवर्सिटीज़ में लीड्स में पढ़ते हैं। डिफरेंट यूनिवर्सिटीज़ से जो मुझे फ़ीडबैक मिलता है उसमें जो दूसरी यूनिवर्सिटीज़ हैं वो बड़ी स्ट्रिक्ट हैं, वो स्टूडेंट को बाउंड करती हैं चीज़ों के ऊपर। ये भी यूनिवर्सिटी भी करती है, लेकिन ये बहुत ज़्यादा रिलैक्सेशन देती है आपको, ये सपोर्ट करती है। अगर आपको किसी तौर का स्ट्रेस आ गई है तो आपको रिलीफ मिलेगा, आप उनके पास जाएं, काउंसलिंग वगैरह के सेशन लें। और इसकी बेस के ऊपर अगर आपके कभी मार्क्स कम आ जाते हैं तो आप अगर सेशन वगैरह ले वगैरह ले रहे हैं तो उनको पता होगा, तो आपको रिलीफ मिल जाएगा। उसके बाद स्टडी का लेवल जो है वो बहुत ही कंपैरेटिवली दूसरी यूनिवर्सिटीज़ के बड़ा हाई है। I think top fifty universities के अंदर जो है वो University of essex आती है यूके के अंदर। और इसके लिए जो साइकोलॉजी डिपार्टमेंट है वो टॉप टेन यूनिवर्सिटीज़ में आता है University of essex का। तो बहुत ही बेहतरीन हर एस्पेक्ट के लिहाज से। और फ़ीस इसकी थोड़ी ज़्यादा है क्योंकि यूनिवर्सिटी का रैंक बहुत ही हाई है, लोकेशन बहुत प्यारी है, ग्रीनरी है, इनकी इसके हॉस्टल जो हैं वो बहुत ही ज़्यादा प्यारे हैं और हर चीज़ के लिहाज से बहुत ही बेहतरीन यूनिवर्सिटी है, स्टडी के लिहाज से भी। तो इसकी फ़ीस भी थोड़ी कंपैरेटिवली ज़्यादा है, एडमिशन आसान है इसका। आप देखें बग़ैर आइल्ट्स के आपको ये एडमिशन दे देती है यूनिवर्सिटी, लेकिन इसका प्रोसेस कभी लंबा हो जाता है, कभी डिले होता है और कभी जल्दी भी हो जाता है। लेकिन ये है कि अगर आपके डॉक्यूमेंट्स वगैरह पूरे हैं और आपने टाइम से अप्लाई किया हुआ है तो ये आपको एडमिशन भी दे देती है।
और बड़े टीचर्स सपोर्टिव हैं, टीचर बड़ा सपोर्ट करते हैं, इन्वायरमेंट बड़ा फ्रेंडली है। तो जो ये टाउन है Colchester जहाँ पे ये यूनिवर्सिटी है, ये टाउन भी बड़ा छोटा सा और ब्रिटिश टाउन है। यहाँ पे ज़्यादातर जो है वो स्टूडेंट हैं या फिर यहाँ के लोकल्स हैं। आपको एशियन पीपल यहाँ पे बहुत कम मिलेंगे कंपैरेटिवली लंदन के। मैंने एक और वीडियो भी बनाई थी जिसमें मैंने कंपैरिजन किया था Colchester वर्सेस लंदन का, तो आप वो भी देख सकते हैं। बाकी ये है कि यहाँ पे रहते हुए आपको इंग्लिश बोलना जो है वो ज़्यादा बेहतर तरीके से आ सकती है कंपैरेटिवली अगर आप ब्रेडफोर्ड में रहते हैं जहाँ पे पाकिस्तानी इंडियन ज़्यादा स्टूडेंट जाते हैं या लंदन वाली साइड पे जाते हैं, क्योंकि वहाँ पे जो सैचुरेशन है डिफरेंट कंट्रीज़ की वो बहुत ज़्यादा है। जो यहाँ के लोकल्स हैं, ब्रिटिश पीपल हैं, वो कम है, तो जिसकी वजह से आपको वहाँ पे उर्दू हिंदी बोल के भी गुजारा हो जाता है। तो यहाँ पे मोस्ट ऑफ the time आपको इंग्लिश बोलनी पड़ेगी, जो कि एक बड़ा ही पॉजिटिव एस्पेक्ट है। जॉब के लिहाज से भी ये अच्छा है, बल्कि यूनिवर्सिटी खुद भी अपॉर्चुनिटीज़ प्रोवाइड करती है। आप यूनिवर्सिटी में जॉब्स के लिए अप्लाई कर सकते हो, वरना आप टाउन में भी डिफरेंट जॉब्स के लिए अप्लाई कर सकते हो। तो जॉब्स के सीन भी यहाँ पे काफ़ी अच्छे हैं। ड्राइविंग सेंटर यहाँ पे है, अगर आपने ड्राइविंग लाइसेंस लेना है तो यूनिवर्सिटी के साथ ही बिल्कुल थ्योरी का टेस्ट जो है वो वहाँ पे आप दे सकते हैं। बाकी यह है कि प्रैक्टिकल भी यहाँ पे डेट्स इजीली मिल जाती हैं कंपैरेटिवली लंदन के। वहाँ पे तो तीन तीन माह पाँच पाँच माह बाद जाके टेस्ट की डेट मिलती है। अगर फेल हो जाओ तो फिर वेट करना पड़ेगा, लेकिन यहाँ पे डेट भी आसानी से मिल जाती हैं। तो ओवरऑल अगर मैं बात करूँ University of essex की, तो ये हर लिहाज से दूसरी यूनिवर्सिटी से अच्छी है। अब मुझे दूसरी यूनिवर्सिटी का ऐसा जितना आइडिया नहीं है क्योंकि मैं वहाँ पे रहा नहीं, मुझे इसका ज़्यादा आइडिया है, लेकिन मैंने अपने आप को यहाँ पे बड़ा कंफर्टेबल फील किया। जो दूसरे स्टूडेंट थे, जो मेरे भाई हैं, जानने वाले हैं, दोस्त हैं, उनसे जब उनकी यूनिवर्सिटी के बारे में पूछा जाता है या मैं पूछता हूँ तो वो हमेशा रोते हैं, कहते हैं कि हमारी यूनिवर्सिटी बहुत स्ट्रिक्ट है, वो हमें बहुत तंग करती है, इसके जो मार्किंग क्राइटेरिया सख्त है और डिफरेंट जो है वो एंगल्स हैं। लेकिन मैंने ऑब्ज़र्व किया जो अपनी यूनिवर्सिटी के बारे में, तो ये स्टूडेंट को काफ़ी ज़्यादा रिलीफ देती है और हर लिहाज से आपको सपोर्ट भी करती है। अगर आपको कोई मसला है, आप यूनिवर्सिटी से जाके बात करें तो फ़ौरन से पहले आपको जो है वो रिस्पॉन्ड करते हैं और आपको प्रॉपरली गाइड करते हैं, हेल्प आउट करते हैं। मेरा यहाँ पे एक दफ़ा वॉलेट गुम हो गया, उसके अंदर मेरा बी आर पी कार्ड था या डिफरेंट चीज़ें थी, तो मैंने यूनिवर्सिटी को रिस्पॉन्ड किया और उन्होंने मुझे प्रॉपर गाइड किया कि क्या क्या करना है, क्या क्या नहीं करना है, तो हेल्प करते हैं हर लिहाज से। तो अगर कोई University of essex में आना चाहता है तो मैं ज़रूर रिकमेंड करूँगा, अगर वो फ़ीस अफोर्ड कर सकता है तो वो ज़रूर University of essex को प्रेफरेंस दे। Thank you.